सभी लोग इस बात से वाकिफ हैं कि Narendra Modi ने प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बैठने से पहले ही अपनी पत्नी का त्याग कर दिया था. हाँ, लेकिन बहुत कम लोग इस बात को जानते हैं कि उन्होंने ऐसा क्यों किया था. अब आज हम आपको इसी के बारे में बताने जा रहे हैं कि आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया. दरअसल एक बार Narendra Modi के वैवाहिक जीवन पर Narendra Modi के बड़े भाई ने खुलासा किया जो आप सभी को हैरान कर देगा. खुलासे के दौरान उन्होंने बताया कि Narendra Modi ने अपनी धर्मपत्नी को क्यों छोड़ दिया और आखिर क्यों अब वो उनके साथ नहीं रहते. इस बात से सब वाकिफ हैं कि Narendra Modi एक गुजराती परिवार से ताल्लुक़ रखते हैं और गुजरात से उनका गहरा नाता है, क्योंकि गुजरात से ही उनके माता पिता थे और उनका जन्म भी गुजरात में हुआ था. दरअसल Narendra Modi जब 17 साल के थे तभी उनकी शादी हो गई थी और जिस लड़की से उनकी शादी हुई थी उनका नाम जशोदाबेन था. वहीं जब उनकी शादी हुई थी तब Narendra Modi की पत्नी 15 साल की थी और उस समय पढ़ाई को उतना ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाता था. कम उम्र में ही शादी कर दी जाती थी और लड़की घर संभालने लगती थी. उस समय में जब Narendra Modi की शादी हुई तब मोदी और उनकी पत्नी दोनों ही नाबालिग थे. शादी के 3 साल अपनी धर्मपत्नी के साथ रहने के बाद Narendra Modi ने अपनी धर्मपत्नी को त्याग दिया था. वहीं 3 साल बाद ही वे अपनी पत्नी को छोड़कर चले गए थे और इस बारे में उनके भाई ने बताया कि Narendra Modi अपने सांसारिक सुख को त्याग कर अपने भारत देश पर अपना जीवन समर्पित करने का निर्णय दे चुके थे और ये एक कारण था कि उन्होंने अपनी पत्नी का त्याग कर देश को अपना जीवन दे दिया. जी हां, आपको बता दें कि नरेंद्र दामोदर दास मोदी की शादी 17 वर्ष की उम्र में 15 वर्ष के जशोदाबेन से हुई थी. Narendra Modi का विवाह बहुत कम उम्र में ही हुआ था, लेकिन मोदी ने गृहस्थ जीवन छोड़कर अपनी पत्नी जशोदाबेन से भी दूरी बना ली. मोदी का मानना है कि अपने वैवाहिक जीवन में रहकर कोई देश की सेवा नहीं कर सकता, जिसकी वजह से उन्होंने अपनी पत्नी से दूरी बना ली. हालांकि चुनावों के दौरान उन्होंने जशोदाबेन को अपनी पत्नी माना, फिर भी वह पत्नी के साथ नहीं रहते. Narendra Modi ने अपनी शादीशुदा होने की बात करीब 50 साल तक छिपा कर रखी. इसके पीछे की वजह भी उन्होंने बताई थी. उन्होंने कहा था चूंकि वो अकेले हैं इसीलिए वो किसी तरह का भ्रष्टाचार नहीं कर सकते. इससे पहले उन्होंने अपनी बायोग्राफी में बताया था कि वो अकेलेपन को एंजॉय करते हैं.